तो साथियों, आज हम बात करेंगे एक खास टॉपिक के बारे में जिस पर आपको बहुत कम जो है बुक्स में या कहीं इंटरनेट पर मिलता है और सच्चाई का आपको पता नहीं चलता। जी हाँ, नया टॉपिक है धमाकेदार Vastu for doors and windows. नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आप हमेशा मुझे पाते हैं किसी नए टॉपिक के साथ अपने यूट्यूब वीडियो पर खिड़कियों और दरवाज़ों के बारे में वास्तु क्या कहता है, आज इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। साथियों, आपने ये देखा है कि वास्तु में हम ये कहते हैं कि खिड़कियां बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, हमारे दरवाजे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, दरवाजे का साइज़ क्या होना चाहिए, कहाँ लोकेट करना चाहिए। साथियों, ये सब की सब चीज़ें आपके माइंड में आती रहती हैं। लोकेशन तो आपको बहुत आराम से मिल जाएगी कि कहाँ पर होना चाहिए हमारा मुख्य द्वार, लेकिन खिड़कियों और दरवाज़ों की संख्या के बारे में आपको बहुत बड़ा वहम होता है। साथियों, शास्त्रों में लिखा गया है, वास्तुशास्त्र में लिखा है, माया मतम मानसर वास्तु रत्नावली, बहुत सारे ग्रंथ हुए हैं जिनमें बताया गया है कि कि हमारे घर में दरवाज़ों की संख्या सम होनी चाहिए। सम का मतलब दो, चार, छः, आठ, दस, बारह होनी चाहिए। इसी तरह से खिड़कियों के बारे में भी बताया गया है कि खिड़कियों की संख्या भी सम होनी चाहिए, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, इस तरह से होनी चाहिए, विषम संख्या नहीं होनी चाहिए। ऐसा अगर नहीं है तो वास्तुशास्त्र के अनुसार एक दोष माना जाता है। लेकिन साथियों, आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, ये इस खास पर्पज से बना रहा हूँ कि आज के परिप्रेक्ष्य में, आज के संदर्भ में, आज के रेफरेंस में ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गई हैं और उनकी उतनी वैल्यू नहीं रह गई जितनी कभी आदिकाल में रहा करती थी। अब देखिए, सोचिए कि खिड़कियों की संख्या सम क्यों रखी गई थी, क्योंकि, और दूसरी बात एक और भी थी, आमने सामने खिड़की होनी चाहिए, आगे पीछे नहीं। आजकल तो एक खिड़की कहीं है, दूसरी कहीं है। शास्त्रों में लिखा गया है कि हर एक खिड़कियों की संख्या सम होनी चाहिए और एक खिड़की दूसरी खिड़की के बिल्कुल आमने सामने रहनी चाहिए। अब सोचिए, इसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक रहा होगा। पुराने समय में ये पंखे नहीं थे, एसी नहीं थे, आदमी पूरी तरह से नेचर के ऊपर निर्भर था और उस समय पर जो हवा चला करती थी, उस हवा के हिसाब से ये जो है ताकि ट्रांस जो है, जो अपनी हवा का आना जाना, क्रॉस वेंटिलेशन चलता रहे, तो अगर दो खिड़की ईस्ट में है तो दो खिड़की वेस्ट में लगेंगी, तभी वहाँ पर जो है हवा का संचालन ठीक तरह से होगा। यही इसके पीछे लॉजिक था। आज तो Windows जो है कितनी लगती हैं, कहाँ लगती हैं, ये तो आज गिनना बहुत मुश्किल है। इसलिए सबसे पहले अपने माइंड से ये गिनती करने वाला जो फंडा है खिड़कियों का, दरवाज़ों का, इसको निकालिए। इसके पीछे एक रीज़न और भी है। आज जो खिड़कियां बनती हैं, जो ग्लेजिंग बनती है, एक बड़ी सारी खिड़की बनाई, आप देख रहे हैं मेरे पीछे भी एक विंडो बनी हुई है, ठीक है, एक बड़ी सारी ग्लेजिंग बनती है, उस ग्लेजिंग के अंदर जो है दो शीशे फिक्स होते हैं, एक ओपनेबल होता है, एक खुलने वाला, एक बंद करने वाला, एक में एग्जॉस्ट लगा दिया जाता है और एक में लगा दिया जाता है एसी, या एसी के लिए वहाँ पे जगह छोड़ दी जाती है और उसके बीच में खाने बने होते हैं, उसमें ग्रिल लगी होती है। अब दिखा दो मुझे गिन के कितनी खिड़कियाँ हैं ये, यानी जो खिड़की खुलती ही नहीं, क्या उसे खिड़की माना जाएगा?
या जहाँ पर आपने वीडियो अपना जहाँ जहाँ पर कि आपने जो है अपना एसी लगाया है, क्या उसको खिड़की मानेंगे? जहाँ एग्जॉस्ट लगाया है, क्या उसे खिड़की मानेंगे? इसलिए खिड़कियों की संख्या का गिनना जो है ये बिल्कुल बेमानी हो चुका है। गिनना चाहें गिने, आप समसंख्या रहें रखें, कोई समस्या नहीं है, कोई मुझे कोई इसमें ऐतराज नहीं है, लेकिन आप गिन नहीं पाएंगे अब, और खिड़कियों की संख्या गिनते गिनते फंस जाएंगे। क्या एग्जॉस्ट को खिड़की मानेंगे? क्या वो उस जगह को खिड़की मानेंगे जहां पर आपने कूलर लगाया था? ये आपके ऊपर निर्भर करता है। इसी तरह से जो दरवाजे होते हैं, दरवाज़ों की संख्या के बारे में भी ऐसी होता था। अब दरवाज़ों की संख्या कैसे गिनेंगे? आगे पीछे हो, राइट लेफ्ट हो, वो जो ऊपर ममटी में लगा रखा है आपने अपनी सीढ़ी के ममटी में, क्या उस दरवाजे को काउंट करेंगे? क्या एक दरवाजे के साथ में आपने जाली का दरवाज़ा लगाया हुआ, क्या उसे काउंट करेंगे आप? क्या दो पल्ले के दरवाजे लगे, क्या उनको दो दो काउंट करेंगे या सिंगल पल्ले को सिंगल काउंट करेंगे? किस तरह से करेंगे? आप बहुत बुरी तरह से फंस चुके हैं। तो इसमें आपने जो है बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना। दरवाज़ों के बारे में, साइज़ के बारे में कहा जाता है कि दरवाजे का साइज़ ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, चार फीट का होना चाहिए, इतना होना चाहिए। दूसरे कहते हैं कि नहीं, चार का तो अंक शुभ नहीं होता, चार फीट का हो, तो होना नहीं चाहिए, इसका इतना होना चाहिए। तरह तरह की बातें मिलती हैं, लेकिन शास्त्रों के अनुसार किसी भी दरवाजे की जो ऊंचाई होती है, घर का जो सबसे बड़ा मेंबर है जिसकी ऊंचाई सबसे ज़्यादा है, उसकी ऊंचाई से दो बालिश्त ऊंचा होना चाहिए। साथियों, बालिश्त में और उंगल में पहले जो है इसकी मेजरमेंट हुआ करती थी। पुराने समय में ये इंच और फुट और मीटर नहीं हुआ करते थे। तो आज जो कहता है इतने मीटर होना चाहिए, इतने फीट होना चाहिए, इतने सेंटीमीटर, ये सब का सब शास्त्रों से इसका दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, बिल्कुल भी लेना देना नहीं है। पुराने समय में जो है जो गणना की जाती थी वो उंगल से करती थी, बालिश से करते थे। चंद्रबरदाई ने जो है पृथ्वीराज रासों में लिखा है, उसका जो एक बड़ा महाकाव्य है, उसमें जो है पृथ्वीराज को जब उसने इंडिकेशन दिया कि आपने गौरी को किस तरह से जो है, गौरी कहाँ बैठा हुआ है, मोहम्मद गौरी कहाँ है और उस पर कैसे आपने तीर चलाना है, तब उसने जो है कुछ बोला था एक काव्य के रूप में, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चुके चौहान। यानी अंगुल इतने चार बांस चा, चार बांस चौबीस गज, यानी इस परिमाण के ऊपर जो है वो मोहम्मद गौरी बैठा है, अगर यहाँ पर आप तीर चलाओगे तो वो मारा जाएगा। और पृथ्वीराज ने उसी निशाने के ऊपर, पृथ्वीराज चौहान जी ने उसी उसी निशाने के ऊपर जब तीर चलाया तो मोहम्मद गौरी को धराशाही कर दिया। ये हुआ करता था परिमाण। आज के जो है जो कहा जाता है कि इतने मीटर इतने सेंटीमीटर, ये कुछ भी नहीं होता साथियों। दूसरी बात, एक बहुत बड़ा वहम चल रहा है आजकल दरवाजों के बारे में। बहुत से वास्तु वाले कहते हैं दरवाजा हमेशा क्लॉकवाइज खोलना चाहिए। अब मुझे आप दरवाजा क्लॉकवाइज खोल के दिखा दो, अपने घर का कोई भी दरवाजा क्लॉकवाइज खोल के दिखा दो। जब मैं घर के बाहर खड़ा हूं, मैंने क्लॉकवाइज दरवाजा खोल दिया, ठीक है, घर के अंदर आ गया। जब अंदर से बाहर जा रहा हूं तब तो वही दरवाजा एंटी क्लॉक नहीं खुल गया, एंटी क्लॉक हो गया वो, क्योंकि आप ऐसे खोलेंगे। तो कौन सा दरवाजा एंटी क्लॉक, कौन सा क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज का जो परिकल्पना है, कल्पना है, ये सिर्फ सीढ़ियों पर लागू होती है, हर जगह पर लागू नहीं होती, दरवाजे पर भी लागू नहीं होती। साथियों, दरवाज़ा कहाँ खुलना चाहिए, राइट खुले या लेफ्ट खुले?
इसका निर्धारण करने के लिए आपको आर्किटेक्चरल साइंस का आपको सहारा लेना पड़ेगा। और जो बिल्डिंग, जो भवन निर्माण कला है वो ये कहती है कि दरवाज़ा जब खुलता है तो उसको एक साइड में दीवार चाहिए, चाहे वो राइट खुले चाहे लेफ्ट खुले। राइट और लेफ्ट खुलने का कोई सिद्धांत नहीं है दरवाज़ों के पीछे। अगर साथ में दीवार नहीं आएगी तो दरवाजे के, तो कमरे के बीच में आपका दरवाज़ा आ जाएगा, लटक जाएगा, कोई औचित्य नहीं है। वो वास्तु करो जो अच्छा लगे, जिसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक हो। बिना लॉजिक के वास्तु के बारे में कभी सोचना भी नहीं चाहिए। साथियों, हंड्रेड परसेंट वास्तु से ना तो कभी कोई मकान बना आज के ज़माने में, पहले तो बनते थे, ना बना और ना कभी बनेगा। अगर कोई कहता है कि मैंने हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट वास्तु से मकान बना दिया, खिड़की के सामने खिड़की, दरवाजे के सामने दरवाज़ा लगा दिया और इसमें कोई भी डिज़ाइन नहीं बनाया, इसमें कोई गुंबद नहीं बनाया, कोई आर्च नहीं बनाई, इसमें कोई डिज़ाइन नहीं किया मैंने, कोई कट नहीं है, एक्सटेंशन नहीं है, इसमें कोई निचेज नहीं बनाई, तो इसका मतलब ये मान लेना वो जो हंड्रेड परसेंट वास्तु से बना हुआ मकान है, या तो गवर्नमेंट का प्राइमरी स्कूल बना हुआ है या फिर वो धर्मशाला बन गई है, इससे ऊपर कुछ नहीं है। डिज़ाइन तो वास्तु में होता ही कुछ नहीं है। तो अपने माइंड से ये बात निकालो कि दरवाजे का जो साइज़ है किसी इंच या सेंटीमीटर में बंधा हुआ है। आइडली जो है, जो परिमाण पहले का बनता था ढाई हाथ बाई पाँच हाथ, यानी ढाई फीट चौड़ा और पाँच, ढाई हाथ चौड़ा और पाँच हाथ ऊंचा आपके दरवाजे का एक नॉर्मल साइज मुख्य द्वार का माना जाता था। एक हाथ अठारह इंच का होता है। अब ढाई हाथ कितने का हो गया? अठारह दूने छत्तीस, छत्तीस और उसके बाद में आप इसके अंदर नौ इंच और जोड़ दें, छत्तीस और नौ पैंतालीस इंच, लगभग पैंतालीस इंच। ढाई हाथ जो है, जो घर का मुखिया होता है उसके हाथ को नापने, ढाई हाथ गुणा पाँच हाथ, यानी एक इज टू टू साइज का अगर जो मुख्य द्वार बनता है तो सबसे अच्छा बनता है। और शास्त्रों के अनुसार अगर उसको दो पल्ले का बना दें तो सबसे बढ़िया है। वैसे आजकल दो पल्ले के बनते नहीं हैं, आजकल फ्लश डोर बनते हैं, सिंगल पल्ला होता है, उसको राइट ये खोल दें या लेफ्ट खोल दें, सुंदर लगते हैं, बुरे नहीं लगते हैं, कोई इतना बड़ा विचार भी उसके पीछे नहीं है। लेकिन अगर मुख्य द्वार को आप दो पल्ले का बना दें तो वास्तु के अनुसार ज़्यादा अच्छा बनेगा। साथियों, आजकल मेरे पास ऐसे बहुत सारे फ़ोन आते हैं, ईमेल भी आते हैं, मेरे पास व्हाट्सएप भी आते हैं, लोग मुझसे पूछते हैं कि सर मेरा मकान मैंने बनाया था, नया मकान बनाया, उसमें गलती से चौखट नहीं लगी सर, उसमें तिरखट लगी सबकी सब। तिरखट किसको बोलते हैं? चौखट तो बोलते हैं जिसमें चार साइडें होती हैं किसी भी दरवाजे की, उसका जो फ्रेम बनता है चौखट जिसको बोलते हैं। लेकिन आजकल क्या बनता है, वो चार साइड नहीं होती, तीन साइड होती हैं सिर्फ, नीचे की साइड होती है, नीचे तो फर्श आता है, तो तीन साइड में ही बनता है, उसको लोग तिरखट बोलते हैं। और ये आमतौर पर वहम करते हैं, बड़ा गंभीर वहम करते हैं कि सर पता नहीं क्या मुसीबत आने वाली है, मेरा तो तिरखट बन गया। लेकिन हर घर में तिरखट ही बन रहा है, चौखट नहीं बन रही है किसी घर में। पुराने समय में चौखट बना करती थी साथियों, क्योंकि सांकल लगाया करते थे, ऊपर भी सांकल लगती थी, नीचे भी सांकल लगती थी, और जो नीचे की चौखट का हिस्सा होता था वो भी ऊपर के के हिसाब से बड़ा होता था, कम से कम छः इंच चौड़ी लकड़ी हुआ करती थी, जिसमें कि चलते फिरते सांप, छछूंदर या कोई ऐसे जो है चलते फिरते जानवर घर के अंदर ना घुस जाएं।
और लोग उसको जो है लांग कर, उसको दहेली को लांग कर जो है अंदर जाया करते थे। तो ये उसका उसका मैं तो वहीं तक था बस। आजकल जो है जो दरवाजों को बंद करते हैं, साइड में बंद करते हैं, ऊपर नीचे साइकिल का तो रिवाज सा खत्म हो गया, चिटकनी है वो कोई लगाता है कोई नहीं लगाता, तो ये इसका कारण होता था। इसमें कोई वहम ना करें कि आपका तिरखट बन गई, फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं हमें जो है चौखट होनी चाहिए थी, तो आप तोड़ फोड़ मत करो। आप जो सबसे नीचे जो फर्श आपका बना है वहाँ पर एक पतली सी फट्टी ले लें लकड़ी की, और उसको लेने के बाद में बिल्कुल पतली सी एक चिपटी से लेने के बाद में उसको दोनों को जोड़ दें, तो वो भी चौखट वाला काम अपना पूरा कर देगी। अगर नया मकान बना रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपको चौखट बनानी ही चाहिए, तो आप ज़मीन से उभरी चौखट ना बनाएं, नहीं तो ठोकर लगेगी, गिरेंगे। और आज का आजकल उसका फैशन भी नहीं है, ना उसका चलन भी नहीं है। तो वहाँ पर जो है आप जो नीचे का उसका मेंबर होगा, जो चार मेंबर बनते हैं, चौथा जो मेंबर होगा ज़मीन के लेवल में लगाएं, उसको जो ज़्यादा ऊपर ना उठाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। साथियों, एक बात और भी सुनने को आती है कि स्लाइडिंग डोर का आजकल चलन बहुत ज़्यादा है। जो डोर स्लाइड करता है, मतलब बजाय ऐसे खुलने के स्लाइड करता है, अपनी एक रेल पर चलता है या ऊपर चलता है, उसको स्लाइडिंग डोर कहते हैं। उसके बारे में भी 60, 70, 80% मेरे पास जो फ़ोन आते हैं वो यही पूछते हैं कि सर हमें किसी ने कहा है कि स्लाइडिंग डोर तो वास्तु के हिसाब से होना ही नहीं चाहिए, हम हमने तो स्लाइडिंग डोर लगा दिया, हमारे पास जगह नहीं थी, हमें दीवार के साथ में स्लाइड करना पड़ा। साथियों, इसमें भी कोई वहम ना करना, स्लाइडिंग डोर को अच्छा नहीं माना जाता वास्तु के अनुसार। उसके पीछे कारण समझ लेंगे तो आपके मन से वहम निकल जाएगा। इसके पीछे कारण ये होता था, जो स्लाइडिंग डोर पहले हुआ करते थे, अब से 10-20 साल पहले बनते थे, वो जो है बहुत अच्छी क्वालिटी के नहीं होते थे और दरवाजे सरकते हुए जो है आवाज़ करते थे, चूं-चूं की आवाज़ें करते थे। और कोई भी दरवाज़ा खोलते या बंद करते समय अगर चूं-चूं की आवाज़ करता है, क्रीक की स्क्रीच की आवाज़ करता है, तो वो दरवाज़ा जो है वो नेगेटिव माना जाता है। साथियों, जितने भी भूतों की फिल्म होती है, है ना, जितनी भी मतलब ऐसी डरावनी फिल्म होती है, उसमें सबसे पहले एक गेट खुलता है चूं-चूं की आवाज़ के साथ, उसके साथ में चमगादड़ उड़ने शुरू कर देते हैं, उल्लू उड़ने शुरू हो जाते हैं, और वहाँ से शुरू होती है वो भयानक हॉरिबल जिसको मूवी बोलते हैं हम, टेरर फिल्म जिसको बोलते हैं, वो शुरू होती है। तो वो जो कोई भी चीज़ अगर चीख के खुलती है, चीख के बंद होती है दरवाज़ा खास तरीके से, तो नेगेटिव माना जाता है। आज की डेट में जो दरवाजे स्लाइडिंग डोर बनते हैं उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी है कि वो कोई भी जो है चूं चूं करके नहीं खुलते, ना बंद होते हैं। और अगर होता भी उसमें अगर ऑयलिंग ग्रीसिंग आप समय समय पर करते रहेंगे तो आप जो है स्लाइडिंग डोर लगा सकते हैं, उसमें घिसटने वाली कोई बात नहीं है। अपने मन से वहम निकालें, आपकी जगह को यूज़ करें, आप जो जो मॉडर्न इंजीनियरिंग है उसका लाभ लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप जो है अगर किसी भी बात का लॉजिकल अगर आप जो है एप्लीकेशन नहीं जानते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप जो है उसको कभी भी आप अपनी लाइफ में ठीक तरह से अप्लाई नहीं कर सकते, हमेशा वहम में घिरे रहेंगे।
दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं और लगता है कि मैं बहुत लॉजिकल बात करता हूं, आपको समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक उसी तरह से जैसे स्कूल टीचर जो है बच्चों को समझाता है, मेरा ऐसा मानना है कि आपको ये जो मेरे जितने भी मेरे चैनल्स हैं इनको आपको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, मेरे वीडियोस को आपको शेयर करना चाहिए एक दूसरे के साथ में, लाइक भी करेंगे, मेरी हिम्मत बढ़ेगी, हौसला बढ़ेगा मेरा और मैं आगे अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊंगा। अगले किसी वीडियो में फिर से आपसे मिलते हैं किसी बहुत ज़बरदस्त नए टॉपिक के साथ। चलते रहिए, बिल्कुल मत रुकिए, आप देखते रहिए मेरे हर वीडियो को, आपको अपार भंडार मिलेगा नॉलेज का और हर बात के पीछे मिलेगा कोई ना कोई लॉजिक। अगले वीडियो तक के लिए हमें विदा दें, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, thank you very much and take care.